चैप्टर पढ़ चुके थे बच्चों हम Quality, क्या नाम है हमारे चैप्टर का? Quality चैप्टर फाइव। ओके, तो बच्चों आज की वीडियो में हम उसी चैप्टर के language के क्वेश्चन एनालिसिस करने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, फर्स्ट क्वेश्चन है study the following phrases and their meanings, use them appropriately to complete the sentences that follow. Look after, first है लुक आफ्टर। लुक आफ्टर का मतलब होता है ध्यान रखना, देखभाल करना, टेक केयर ऑफ, ठीक है। Look down on, disapprove और रिगार्ड एज इंफीरियर, यानी किसी को नीचा दिखाना या छोटा समझना, ठीक है, डिसअप्रूव करना। Look in on someone, make a short visit, है ना, मिलने जाना। आगे लुक इन टू, इन्वेस्टिगेट, यानी जांच पड़ताल करना। नेक्स्ट है लुक आउट, बी केयरफुल, यानी सावधानी रखना, अलर्ट रहना। आगे लुक अप यानी इम्प्रूव, लुक अप टू यानी एडमायर, तारीफ करना। आगे देखिए प्रशंसा करना। After a very long spell of heat the weather is looking up at last, यानी गर्मी होने के बाद अब थोड़ा सा मौसम में सुधार हुआ है, यानी इम्प्रूव हुआ है। आगे we have no right to look down people who do small jobs, ठीक है, तो हमें कोई हक नहीं है, हमें ये अधिकार नहीं है कि उन लोगों को क्या देखें, नीचा समझें, ठीक है, जो छोटे जॉब में है। क्लियर? क्या है सेंटेंस कि we have no right to look down people who do small jobs, ठीक है, स्मॉल जॉब्स वालों को लुक डाउन यानी उनको डिसअप्रूव करने का हमें कोई राइट नहीं है। ओके, आगे है third, Nitin has always looked up to his uncle who is a self made man, यानी नितिन जो है वो हमेशा अपने अंकल की तारीफ ही करता है, ओके, एडमायर करता है उनको। आगे the police are looking into the matter truly, यानी पुलिस जो है वो इस मैटर को बहुत ही केयरफुली इन्वेस्टिगेट कर रही है। आगे चलते हैं, if you want to go out I will look after the children for you, यानी अगर तुम बाहर जाना चाहते हो तो मैं बच्चों का ख्याल रखूँगा। ओके, आगे I promise to look in on your brother when I visit Lucknow next, ठीक है, तो लुक इन का क्या पढ़ा था हमने, शॉर्ट विजिट। सिक्स है लुक आउट यानी बी केयरफुल, ध्यान दे, देना when you are crossing the main road, यानी जब आप मुख्य सड़क को पार कर रहे हैं तो थोड़ा केयरफुली उसको क्रॉस करें। आगे चलते हैं, देखिए बच्चों, read the following sets of words loudly and clearly. ये जो वर्ड्स आपको मैं दे रही हूँ, जैसा कि मैं आपको होमोफोन्स पढ़ा चुकी हूँ, हमारी जो पोम है ट्रीज, ठीक है, तो इसमें भी होमोफोन्स ही है बच्चों, इनको आपको अच्छे से लाउडली और क्लियरली रीड करना है, ठीक है। जब आप इनको लाउडली और क्लियरली रीड करेंगे तब आप ये नोटिस करेंगे कि इनका जो साउंड है वो सेम ही है। ओके, इनमें जो मीनिंग है, इनकी जो स्पेलिंग्स है उनमें डिफरेंसेस है, स्पेलिंग जो है उनमें डिफरेंसेस है, लेकिन इनका साउंड है वो समान ही है, है ना। देखिए कॉट, कॉट, Okay, coast, cost, toast, toast, आगे गॉट, गॉट, इस तरीके से आपको इनको रीड करना। नॉट, नॉट, क्लियर। तो इनको रीड करना है। जब आप रीड करेंगे तब आपको अपने आप फील होगा, ये महसूस होगा कि इनके जो साउंड है बच्चों वो क्या है, एक जैसे ही है। साउंड, इनकी ध्वनि है वो समान है, इनकी जो स्पेलिंग है उनमें ही डिफरेंस है। आगे देखिए, थर्ड देखते हैं। Each of the following words contains the sound श। कौन सा साउंड है बच्चों? श, एस एच का श, एज इन शाइन, जैसे बोलते हैं ना शाइन, श का साउंड आ रहा है ना अपने, ठीक है। इन द बिगिनिंग और इन द मिडल और एट द एंड। हमें जो ये वर्ड दिए हुए हैं बच्चों, इनमें श का साउंड कहाँ पर है? हो सकता है वो बीच में हो, इनिशियल यानी शुरू में हो सेंटेंस के, वर्ड के, है ना, जो हमें वर्ड दिया हुआ है उसके शुरू में हो, ओके, उसके मिडिल में भी हो सकता है और उसके लास्ट में भी, एंडिंग पे भी हो सकता है, ओके। आपको क्या करना है, first speak out all the words clearly. सबसे पहले इन सारे शब्दों को अच्छे से पढ़ना है, okay. Then arrange the words in three groups in the table. फिर आपको जो टेबल दी हुई है उनमें आपको इनको अरेंज करना है। देखिए बच्चों, शीप, क्लियर, कहाँ पे आ रहा है शे का साउंड, कहाँ पे आ रहा है? बिगिनिंग में, वेरी गुड। नेक्स्ट, एंक्शियस, कहाँ पर आ रहा है? आप जब रीड करेंगे ना तो आपको अपने आप महसूस होगा कि कहाँ पर आ रहा है। Portion, okay, shoe, next trash, shriek, ashes, pushing, marsh, shore, sure, polish, fashion, fish, nation और मस्टाक। तो इस तरीके से आपको ये रीड करने हैं, ओके। जब आप रीड करेंगे तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि ये साउंड है, शे का जो साउंड है वो बिगिनिंग में है, एंडिंग में है या बीच में है, ओके। तो आपको इनको रीड करना है, ओके। आगे चलते हैं। देखिए बच्चों, ये टेबल है। इनिशियल का मतलब है प्रारंभिक, यानी बिगिनिंग में अगर आपको महसूस हो रहा है कि जैसे शीप वाला है तो ये बिगिनिंग में है, तो आपको यहाँ पे लिख देना है, ओके। इस तरीके से आपको इनमें से देखना है, रीड करना और यहाँ पर आपको इनको फिल करना है, ठीक है। जो साउंड इनिशियल है, शुरू में है, तो वो वर्ड्स को यहाँ लिखना है। जिसमें शे का साउंड बीच में आ रहा है तो यहाँ पर लिखना है। जिनमें शे का साउंड फाइनल में आ रहा है, लास्ट में आ रहा है, तो आपको वो यहाँ पर करना है। इस तरीके से ये टेबल आपको कंप्लीट कर लेनी है। आगे बढ़ते हैं। यस बच्चों, फोर्थ देखिए। In each of the following words C H च, क्लियर, सी एच को च पढ़ते हैं ना, represent the same consonant sound as in a chair.
Okay, the words on the left have this sound initially. Okay, अब जो लेफ्ट साइड में है वर्ड्स, ठीक है, वो उनके इनिशियली यानी प्रारंभिक में है। Okay, and those on the right have it finally. Speak each word clearly. Initially मतलब प्रारंभिक, बिगिनिंग में, ओके, और फाइनली मतलब लास्ट में। किसका साउंड? च का साउंड, जैसे हमने श का पढ़ा था। ओके, तो उसमें तीन टैब बनानी है आपको, टेबल दी उसमें तीन जगह आपको लिखना है कि शब्द जो है वो शुरू में आ रहा है, या फिर शब्द जो है वो बीच में आ रहा है, या फिर शब्द के लास्ट में आ रहा है। कहने का मतलब है जो आपको वर्ड दिया हुआ है उस वर्ड में श का साउंड अगर बीच में आ रहा है तो मीडियल वाले में लिखना है, ठीक है, बिगिनिंग में है तो इनिशियल में लिखना है, ओके, और लास्ट में है, एंडिंग में है तो आपको कहाँ लिखना है, लास्ट में लिखना है, फाइनली। क्लियर? उसी तरीके से सी एच ने च का साउंड दिया हुआ है, तो इस टेबल में, ठीक है, जो लेफ्ट साइड में है उनमें क्या दिया हुआ है, इनिशियल यानी प्रारंभिक, है ना, बिगिनिंग में दिया हुआ है, और जो राइट साइड में उनमें दिया हुआ है लास्ट में। क्लियर? देखिए, चूज, चाइल्ड, चीज, चेयर और चार्मिंग दिया हुआ ना, कहाँ पर, बिगिनिंग में। वेरी गुड। आगे देखिए, यहाँ पर फाइनली है राइट साइड में बेंच, मार्च, पीच, रेच और रिसर्च, कहाँ आ रहा है, लास्ट में आ रहा है। वेरी गुड। चलिए आगे, तो इनको रीड करना। आगे देखिए बच्चों, underline the letters representing this sound in each of the following words. अब आपको इसमें अंडरलाइन करना है कि वर्ड्स जो है वो बिगिनिंग में आ रहा है च का साउंड या फिर आपके लास्ट में आ रहा है, ठीक है। तो आपको ये रीड करने हैं सारे वर्ड्स बच्चों, ओके, और उसके बाद में इनको आपको अंडरलाइन करना है। देखिए feature, okay, archery, oak, picture, है ना, और क्या है, पिक्चर थर्ड में, फिर फोर्थ है reaching, nature, matches, riches, batch और चर्च। तो इस तरीके से आपको इनको रीड करना है और रीड करने के बाद आपको महसूस हो रहा है कि च का साउंड कहाँ पर है, उसमें आपको अंडरलाइन कर लेना है। ये आपका वर्क है। तो I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो श वाले में और च वाले में दोनों में आपको जो भी वर्क मिला है वो कंप्लीट करना है, लेकिन बच्चों आपको पहले रीड करना है अच्छे से। जब आप रीड करेंगे, ठीक है, तब आपको महसूस होगा कि च और श का साउंड कहाँ पर है, बिगिनिंग में है, लास्ट में है या फिर बीच में है। ओके, तो आपको कंप्लीट कर लेना है। तो बच्चों ये सारा वर्क कर लेना है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you.